नमस्कार दोस्तों, अभी भी बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो ट्रेन से ट्रेवल तो करते हैं अपने टिकट काउंटर से लेके, लेकिन उनको ट्रेन के बारे में बेसिक जानकारी नहीं होती है। जैसे कि उनका ट्रेन नंबर क्या है, कौन सी ट्रेन है, ट्रेन का नेम क्या है और उनकी जो ट्रेन है वो किस प्लेटफॉर्म में आने वाली है और उनका जो कोच है, coach position क्या है, कोच आगे लगेगा या फिर पीछे लगेगा, ये बेसिक जानकारी उनको होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप भी ट्रेवल करते हो ट्रेन से तो आज का वीडियो एक बार एंड तक ज़रूर देख लेना। तो देखिए दोस्तों, आजकल है मोबाइल का ज़माना, इंटरनेट का ज़माना, आप सब कुछ ही घर बैठे बैठे मोबाइल पे ही देख सकते हो। लेकिन जो लोग मोबाइल यूज नहीं करते, इंटरनेट यूज करना नहीं जानते, उनके लिए क्या, तो आज मैं आपको दोनों ही तरीके बताने वाला हूँ, इंटरनेट वाला भी और आपको अगर इंटरनेट यूज नहीं करते तो उनको भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं online वाले की बात। तो जैसे ही आप ऑनलाइन टिकट बुक करते हो तो आपकी जो डिटेल्स है आपको टिकट में ही देखने को मिल जाती है। जैसे कि गाड़ी नंबर हो गया, आपकी ट्रेन का नेम क्या है, डिपार्चर टाइम क्या है, अराइव टाइम क्या है, मतलब आपको बहुत सी जानकारी तो टिकट में ही होती है, चाहे आप ऑनलाइन टिकट लो या फिर आप रेलवे काउंटर से लो। तो पहली बात तो ये हो चुकी है। अब बात करते हैं कि हमारी जो ट्रेन है वो किस प्लेटफॉर्म में आएगी। तो इसके लिए आप railyatri एप्लीकेशन यूज ले सकते हो या फिर आप railyatri डॉट इन पर भी जा सकते हो। इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे आप गाड़ी संख्या डालोगे तो आपको पूरी डिटेल्स वहां पर देखने को मिल जाएगी। तो ये तो रही online वालों की बात। अब बात करते हैं ऑफलाइन, जो लोग इंटरनेट यूज नहीं करते उनके लिए क्या तरीका है। तो देखिए दोस्तों, जैसे ही आप अपनी टिकट रेलवे काउंटर से लेते हो तो आपकी बहुत सी डिटेल्स तो इसी टिकट में देखने को मिल जाएगी, जो कि मैंने पहले आप लोगों को बता दिया। अब बात करते हैं कि जो मेरी ट्रेन है वो किस प्लेटफॉर्म में आएगी और उसका जो coach position है वो क्या रहेगा, आगे रहेगा या फिर पीछे रहेगा, हमको कैसे पता चलेगा। तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर कोई रेलवे स्टेशन छोटा होता है तब तो आपको नो प्रॉब्लम, आसानी से देखने को मिल जाएगा और आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन आपको दिक्कत वहां पर आ सकती है जो कि बहुत बड़ी स्टेशन होती है, जहां पर 10 से 12 या फिर 15-15 प्लेटफॉर्म होते हैं और आप वहां पर फर्स्ट टाइम में पहुंचते हो तब आपका जो दिमाग है वो चकरा जाता है कि इतना बड़ा प्लेटफॉर्म हमको कैसे पता चलेगा कि कौन सा प्लेटफॉर्म क्या है। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि जो एंट्री गेट होता है, ज़रूरी नहीं है कि आप वहाँ पर ही फर्स्ट प्लेटफॉर्म हो, हो सकता है वो लास्ट प्लेटफॉर्म हो, ऐसा कई बार होता है। और ख़ास करके जबलपुर में आप देख सकते हो, जहाँ से आप एंटर करोगे वो छः नंबर रहेगा और पीछे की साइड वो एक नंबर रहेगा, मतलब वहाँ पर उल्टा है। तो ऐसे भी आपको बहुत से रेलवे स्टेशन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपका दिमाग ख़राब हो सकता है। तो आप किस प्रकार से पहचानेंगे, सबसे बड़ी बात तो ये है। तो देखिए दोस्तों, जैसे ही आप रेलवे स्टेशन पर पहुंचोगे तो आपको एलईडी लाइट देखने को मिल जाएगी। इस एलईडी लाइट में आपको पूरी डिटेल्स मिल जाएगी, जैसे कि आपकी गाड़ी संख्या क्या है, गाड़ी का नेम क्या है, उसका टाइम टेबल क्या है, किस प्लेटफॉर्म में आने वाली है, आपको मतलब पूरी जानकारी उस बोर्ड में देखने को मिल जाएगी। तो आपको पाँच मिनट खड़े होके और एक बार अपनी टिकट लेके और उससे जो ट्रेन संख्या है उससे मिलान कर लेना है। अब बात करते हैं coach position की, तो आपको एलईडी में coach position भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन कभी-कभी एलईडी गलत पोजीशन भी देती है। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो आप जो यात्री वहाँ पर बैठे रहते हैं, आप एक बार दो बार उनसे पूछ के और कंफर्म कर सकते हैं। वरना क्या होता है कि अगर रॉन्ग डिस्प्ले पर दिखाता है तो आप खामखा परेशान हो जाओगे, अपना लगेज आप आगे से पीछे या फिर पीछे से आगे करते रह जाओगे, तो इस पर आपको दिक्कत हो सकती है। तो अगर एलईडी सही coach position बताता है तब तो नो प्रॉब्लम, आप वहाँ पर जाके बैठ सकते हो। लेकिन अगर वो रॉन्ग बता रहा है तो आप एक दो बार अपने यात्रियों से आजू बाजू से आप पूछ सकते हो। प्लेटफॉर्म नंबर पहचानने के लिए एक और आसान तरीका है, आपको हर एक प्लेटफॉर्म पर इस प्रकार से बॉक्स टंगा हुआ देखने को मिल जाएगा। अगर वो एक नंबर प्लेटफॉर्म होगा तो आपको उस पर एक नंबर लिखा हुआ मिल जाएगा, और अगर वो दो नंबर प्लेटफॉर्म होगा तो आपको उस पर दो नंबर लिखा हुआ मिल जाएगा। तो आप इस प्रकार से नंबर देख के पता कर सकते हो कि आपका जो प्लेटफॉर्म है वो कितना नंबर है। मान लीजिए कि आपने डिस्प्ले पे देख लिया है कि आपकी जो ट्रेन है वो उस प्लेटफॉर्म पे आएगी, तो आप आराम से उस प्लेटफॉर्म पे जाके और आराम से बैठ सकते हो, क्योंकि आपको प्लेटफॉर्म नंबर पता चल गया है और टाइमिंग का पता चल गया है, तो आप आराम से वहाँ पर जाके और वेट कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार से आप online या फिर ऑफलाइन अपना प्लेटफॉर्म संख्या या फिर आपका जो coach position है आप इस प्रकार से पता कर सकते हो। हाँ, एक और बात तो मैं आपको भूल गया कि डिस्प्ले पे आपको जो coach position है वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे ही आप अपने प्लेटफॉर्म नंबर पर पहुँचते हो तो आपको coach position भी डिस्प्ले पे देखने को मिल जाता है, जैसे कि D1 हो गया, D2 हो गया, या फिर स्लीपर का हो गया जो S1 से स्टार्ट होता है, या फिर एसी का हो गया। तो आप अपने हिसाब से जहाँ पर भी आपका coach position शो होता है उसके अकॉर्डिंग आपको वहाँ पर वेट करते रहना है। और जब आपकी जो ट्रेन है सही तरीके से रुक जाए, सही तरीके से लग जाए, तो आप आराम से और अपनी ट्रेन में चढ़ के और ट्रेवल कर सकते हो। तो इस प्रकार से दोस्तों आज मैंने आपको जो बेसिक जानकारी सब कुछ आपको बता दिया। और अगर आपके मन में अभी भी किसी प्रकार का क्वेश्चन है, मन में कोई डाउट है, तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर पूछ सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।